इसकार साथियों स्वागत है आपका अपनी ही योटॉब चैनल बीरू अकैडमी पर सभी को गुड यूरिंग अडियर आज हम बात करने आए हैं कुछ साथियों के बार बार कमेंट आ रहे थे कि आखिर सर्जो 79,000 में एक नंबर बढ़ा है सुप्रिम कोट से क्या सिर्फ ही आसान होती दिख रही अडियर क्योंकि सिच्छा विभाग में कुछ बड़े बदलाओ किये गए हैं कई नए आयोगों के गठन के लिए नोटिस जारी की गई है और बात करेंगे 79,000 में क्या पदों की संख्या बढ़ाई जाएगी और बात करेंगे बीर्ड वर्सेज वी प्रस्ण के लिए चैनल को सबस्क्राइब करके मैल आइकन प्रेस कर दीजिए पहले बात कर लेते हैं 69,000 का जो मैटर था एक नमबर वाला इसमें जो है पहले वही प्रस्न के लिए हाई कोट जाया गया था और हाई कोट ने छात्र हित में फाइफला दिया था लेकिन सरकार उसके अगेंश्ट सप्रेम कोट में मामला ले गई थी लेकिन सप्रेम कोट में जो SLP थी सरकार की वो पुरी तरीके से डिसमिस हो गई और SLP को सप्रेम कोट ने खारिच कर दिया तो एक अंक तो मिलना तै हो गया लेकिन अब कुछ फातियों के mind में ये चल रहा है प्रशन की क्या सर एक अंक किन किन को मिल पाएगा तो जहां तक मेरी बात हुई है मन्नी वकीलों के माध्यां से हमने संपरक साधा तो उन्हों ने इस पस्क्त तोर पर कह दिया कि जो ये एक मिलेगा वो सिर्फ और सिर्फ याची लाब होगा तो अगर आप याची बने थे इस केस के तो आपको ये लाब मिलना ताई है और आपकी नियुक्ति पत्र भी मिलेगा क्योंकि इसमें जो मैटर ये हुआ था 79,000 की जब भर्ती कंप्लीट होई तो हलप नामा जो है सुप्रिम कोट में दिया गया था योगी कैबिनेट के दोवरा कि हमने 79,000 भर्ती कंप्लीट कर ली तो उसके बाद जब अरफट सुसूची निकाली गई थी अरफट सुसाथी इसी में चैनित होने वाले थे अरचण की संगतियों का जो मामला था अरफट में घोटाले के जो बात उठी थी तब सुप्रिम कोट ने जरूर कहकर उस भर्ती प्रक्रिया को प्रोसेस से बाहर कर दिया था कि आपने जब 79,000 भर लिये तो फिर अरफट सुपद आप किस बेस पर भर रहे हैं जो गड़बडिया अगर इनके लिए नए पत जोड़े जाते हैं तो फिर आरफट सो सिच्छक भरती सासियों के लिए भी पत जोड़े जाएंगे तो ये मामला काफी ज़्यादा प्रभावित होने वाला है हलाकि इस पर डिसीजन जो है वो सुप्रिम कोट का है तो कहीं ना कहीं 99,000 में जो ए एक अंक्वाला मैटर है वो तो सरकार को क्लियर ही करना होगा क्योंकि सुप्रिम कोट का अदेश है अब बात कर लेते हैं कि प्राथमी सिच्छ भरती कैसे आसान होगी तो आई उसके लिए आपको सिच्छा विभाग में पहले बदलाओ दिखाते हैं आपकी स्क्रीन पर प्राथमी की सिच्छा से लेकर कच्छा वारा तक की एकी करत सिच्छा विभास्ता की संकल्पना की गई है यानि की एकी करत एक आयोग की बात की जा रही है जो एक से बारा तक की जो परिच्छा होंगी भरती होंगी उन सब को एक आयोग की द्वरा हैंडल किया जाएगा य बात की जा रही है। किया जाता था अब एक ही आयोग का कठन होगा और उसी के माध्यम से प्रात्मि सिच्छक भरती होगी और बड़ी भरतियां भी होगी तो अब एक ही आयोग होगा तो कहीं ना कहीं जो सिलेबस इत्यादी है वो पहले से जारी होगा और जो पहली बार होता है कोई सिस्टम तो उस बार वो आसान होता है आप देखें होंगे जो भी परिच्छाएं पहली बार हुई है उनका पेपर थोड़ा आसान होता है उनके चांसे शरल होते हैं कि आप शैनित हो जाएं पिछली बार आपने देखा था जल्द ही इसकी बैकेंसी भी फालो होगी जैसे ही यह 79,000 कमेंटर क्लियर होता है उसके जफ्ट बाद एक बड़ी प्रास्मी सिच्च भरती की जो तयारी है वो चल रही है और इसलिए आप देख पा रहे हैं बेसिक भी वाग में लगाताल लेटर जारी हो रहे हैं जैसा कि अभी आपको बड़े बड़ाओ के साथ लेटर दिखाया गया अब बात करेंगे बीड वर्सेस बीटीसी के मगदे की सुप्रेम कोट की इसके लिए काज और एडवांस दोनों लिफ्टे जारी हो गई है और आने वाली 16 नमबर को इस केस को हैंड जो है सुप्रेम कोट में सुना जाएगा अब कुछ साथी इसमें पूछते हैं कि बीड जीत रहा है या वीटीसी जीत रहा है देखिए मैं आपको बता दूँ बीटीसी के पास एक मात्र आधार है इसको जीटने का वो है जोदपुर हाइकोट का डिसीजन जिसका आडर की कॉपि लगाकर वो सुप्रीम कोट में बैठ गया है और अगर बात करें बीड साथी ओं की तरफ से केंदर की केंदर सरकार खड़ी है और कई राज्यों की राज्य सरकार SLP दायर कर चुगी है B8 के पच्छ में तो B8 के साथ केंदर की केंदर सरकार है NCT है तो यह माल लीजिए कि अभी इतना आसान नहीं होगा किसी एक पच्छ को प्राथमिक लेवल से बाहर कर देना लेकिन यह जरूर कह सकते हैं कि अगर आज की रेट में बात की जाए तो अभी B8 पूरी तरीके से सेफ है लेकिन 16 नवंबर की जो सुनवाई होगी वो अहम और टर्निंग पॉइंट लेकर आएगी उसी दिन यह कंफर्म हो जाएगा कि प्राथमिक में B8 रहता है या B8 की अब यहाँ से छुटी होती नजर आएगी अगर B8 पूरी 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 तरीके से सुप्रिम कोर्ट देता है क्यों कि सिच्छा समुर्ती सुची का भिसा है B8 वालों को दोतिय वरिता दे कर ऐसे भी इस मुद्दे को साल्व कर सकती है सुप्रिम कोर्ट पर्टिकुलर किसी एक को जिता दे पाना कहीं ना कहीं सुप्रिम कोर्ट के लिए गले की फांस साबित हो सकता है एक पच्छे में डिसीजन सुप्रिम कोट के लिए थोड़ा चिरदर्द बना हुआ है क्योंकि संख्याएं दोनों तरफ हैं और दोनों की बातें कहीं ना कहीं तरक संगत हैं अगर BTC की बात की जाये तो वो कहते हैं कि हमारी जो क्वालिटी है एक से पांच तक की है महुदे तो फिर हम अगर हमें हमारी क्लास में कोई अन्य को आप लाते हैं तो हम कहां जाएं या तो हमें भी जूनियर तक एट जो है वो ऐलजबल कीजिये तो काफी जदा भी वादास्पद है इस मुद्दे पर आने वाली 16 नमंबर को जो है इस मुद्दे पर नजर रखी जाएगी सुप्रिम कोट जैसे ही इस पर सुनवाई करेगा तो यह मान लिजे कि सुप्रिम कोट उसके सुनवाई के दोरान ही जो पॉइंट दियोज आएगा क्लियर हो जाएगा कि प्रास्मिंग में वीड रहेगा या नहीं रहेगा आपकी इन सारे मुद्दों पर क्या राय है जब कमेंट करके बताईएगा कि 69,000 में सिर्फ याची लाब हो या सभी को लाब दिया जाए अगर 69,000 में पदों की संख्याओं को किस प्रकार से सरकार बढ़ा सकती है बीड वर्सेस बीटी सी पर आपकी क्या राय है कमेंट करके जुरूर बताईएगा चैनल पर पहली बारा हैं सबस्क्राइब कर लीजेगा सुर्मिलेंगे नेक्स्ट अब्डेट में तब तक के लिए जैहिंजे वारत थैंक्यू